नमस्कार, भारतवाणी से मैं कविता स्वागत करती हूँ आप सबका श्रीमद् अध्यात्म रामायण संपूर्ण पाठ के अंतर्गत सुंदरकांड से पंचम सर्ग में। हनुमान जी लंका जला चुके हैं और अब पहुँचे हैं सीता माँ के पास विदा लेने। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज का पाठ। श्री महादेव उवाच। ततः सीतां नमस्कृत्य हनुमान ब्रवीत् वचः। आज्ञापयतु मां देवी भवती रामसन्निधिं। गच्छामि रामस्त्वां द्रष्टुमागमिष्यति सानुजः। इत्युक्त्वा त्रिः परिक्रम्य जानकीं मारुतात्मजः। प्रणम्य प्रस्थितो गन्तुम् इदं वचनम् अब्रवीत्। देवि गच्छामि भद्रं ते तूर्णं द्रक्ष्यसि राघवं। लक्ष्मणं च ससुग्रीवं वानरायुतकोटिभिः। ततः प्राह हनुमन्तं जानकी दुःखकर्शिता। त्वां दृष्ट्वा विस्मृतं दुःखमिदानीं त्वं गमिष्यसि। इतः परं कथं वर्ते रामवार्ताश्रुतिं विना। यद्येवं देवि मे स्कन्धमारोह क्षणमात्रतः। रामेण योजयिष्यामि मन्यसे यदि जानकी। रामः सागरमाशोष्य बद्ध्वा वा शरपञ्जरैः। आगत्य वानरैः सार्धं हत्वा रावणमाहवे। मां नयेद्यदि रामस्य कीर्तिर्भवति शाश्वती। अतो गच्छ कथं चापि प्राणान् संधारयाम्यहम्। तो श्री महादेव जी बोले, हे पार्वती, लंका जला देने के बाद श्री हनुमान जी ने अपनी पूंछ की आग बुझाई और सीता जी के पास जाकर उन्हें प्रणाम करके बोले, हे देवी, अब आप मुझे आज्ञा दीजिए, अब मैं श्री रघुनाथ जी के पास वापस जाना चाहता हूँ। वे शीघ्र ही भाई लक्ष्मण सहित आपसे मिलने के लिए यहाँ आएंगे।
ऐसा कह पवन नंदन हनुमान जी ने जानकी जी की तीन परिक्रमाएँ ली और उन्हें प्रणाम किया और जाने के लिए कुछ दूर चलकर बोले, देवी, मैं जाता हूँ, आपका शुभ हो, आप शीघ्र ही सुग्रीव और करोड़ों अन्य वानरों के सहित भगवान राम और लक्ष्मण को देखेंगी। तब फिर दुख से दुर्बल हुई जानकी जी ने हनुमान जी से कहा, तुम्हें देखकर मैं अपना दुख भूल गई थी, अब तुम जा रहे हो, अब श्री रामचंद्र जी का समाचार सुने बिना मैं कैसे रहूँगी। हनुमान जी बोले, देवी, यदि ऐसी बात है और आप स्वीकार करें तो हे जनक नंदिनी, आप मेरे कंधे पर चढ़ लीजिए, मैं एक क्षण में ही श्री रामचंद्र जी से आपको मिला दूँगा। तब सीता जी ने कहा, यदि श्री रामचंद्र जी समुद्र को सुखाकर या उसे बाणों से बांधकर यहाँ वानरों के साथ आएं और रावण को युद्ध में मारकर मुझे ले जाएं, तो इससे उन्हें अमर कीर्ति प्राप्त होगी। इसलिए तुम अभी जाओ, मैं उनके आने की प्रतीक्षा करूँगी, तब तक जैसे तैसे प्राण धारण करूँगी। इति प्रस्थापितो वीरः सीतया प्रणिपत्यतां जगाम पर्वतस्याग्रे गन्तुं पारं महोदधेः। तत्र गत्वा महासत्त्वः पादाभ्यां पीडयन् गिरिं जगाम वायुवेगेन पर्वतश्च महीतलं। गतो महीसमानत्वं त्रिंशद्योजनमोच्छ्रितः। मारुतिर्गगनान्तः स्थो महाशब्दं चकार सः। तं श्रुत्वा वानराः सर्वे ज्ञात्वा मारुतिमागतं। हर्षेण महताविष्टाः शब्दं चक्रुर्महास्वनं। शब्देनैव विजानीमः कृतकार्यः समागतः। हनुमानेव पश्यध्वं वानरा वानरर्षभम्। एवं ब्रुवत्सु वीरेषु वानरेषु समारुतिः। अवतीर्य गिरेर्मूर्ध्नि वानरानिदमब्रवीत्। दृष्टा सीता मया लङ्का धर्षिता च सकानना। सम्भाषितो दशग्रीवस्ततोऽहं पुनरागतः। इदानीमेव गच्छामो रामसुग्रीवसन्निधिं। केचिच्चुचुम्बुर्लाङ्गूलं ननृतुः केचिदुत्सुकाः।
हनुमता समेतास्ते जग्मुः प्रस्रवणं गिरिं गच्छन्तो ददृशुर्वीरा वनं सुग्रीवरक्षितं मधुसंज्ञं तदा प्राहुरङ्गदं वानरर्षभाः। क्षुधिताः स्मो वयं वीर देह्यनुज्ञां महामते। भक्षयामः फला क्षुधिताः स्मो वयं वीर देह्यनुज्ञां महामते। भक्षयामः फलान्यद्य पिबामोऽमृतवन्मधुः। सन्तुष्टा राघवं द्रष्टुं गच्छामो अद्यैव सानुजम्। तो सीता जी से इस प्रकार विदा हो वीरवर हनुमान उन्हें प्रणाम कर महासागर के पार जाने के लिए पर्वत शिखर पर चढ़ गए। वहां पहुंचकर महावीर हनुमान जी पर्वत को अपने पैरों से दबाकर वायु वेग से चल दिए और उनके दबाने से वह तीस योजन ऊंचा पर्वत पृथ्वी में घुसकर समतल हो गया। हनुमान जी ने आकाश में जाते समय बड़ा घोर शब्द किया। उसे सुनकर सब वानरगण यह जानकर कि हनुमान जी लौट रहे हैं, बड़े आनंद में भरकर घोर शब्द करने लगे। वे आपस में कहने लगे, इस सिंहनाद से ही मालूम होता है कि हनुमान जी कार्य सिद्ध करके लौटे हैं। हे वानरगण, देखो देखो, ये कपिश्रेष्ठ हनुमान जी ही तो हैं। वानर वीरों के इस प्रकार कहते कहते हनुमान जी उस गिरि शिखर पर उतर आए और उनसे यूं कहने लगे कि मैंने सीता जी को देखा, अशोक वन सहित लंका का विध्वंस किया और रावण से भी बातचीत की, उसके पश्चात मैं यहाँ आया हूँ। अब हम इसी समय राम और सुग्रीव के पास चलेंगे। तो हनुमान जी के इस प्रकार कहने पर सब वानरों ने अत्यंत हर्ष से उन्हें गले लगाया। किन्हीं ने उनकी पूंछ चूमी और कोई अति उत्साह से नाचने लगे। तदनंतर हनुमान जी के साथ वे सब प्रस्रवण पर्वत पर गए। जिस समय वे वीर वानरगण जा रहे थे, उनकी दृष्टि सुग्रीव द्वारा सुरक्षित मधुवन पर पड़ी। उसे देखकर वे अंगद जी से बोले, हे वीर, हमें बड़ी भूख लगी है, अतः हे महामते, हमें आज्ञा दीजिए जिससे आज हम इस वन के फल खाकर अमृत तुल्य मधु पिएं। उसके पश्चात हम तृप्त होकर भाई लक्ष्मण सहित रघुनाथ जी के दर्शन करने के लिए चलेंगे।
अंगद उवाच। हनुमान् कृतकार्योऽयं पिबतैतत्प्रसादतः जक्षध्वं फलमूलानि त्वरितं हरिसत्तमाः। ततः प्रविश्य हरयः पातुमारेभिरे मधु रक्षिणस्ताननादृत्य दधिवक्त्रेण नोदितान्। पिबतस्ताडयामासुर वानरान् वानरर्षभाः। ततस्तान् मुष्टिभिः पादैश्चूर्णयित्वा पपुर्मधु। ततो दधिमुखः क्रुद्धः सुग्रीवस्य समातुलः। जगाम रक्षिभिः सार्धं यत्र राजा कपीश्वरः। गत्वा तमब्रवीद्देव चिरकालाभिरक्षितं। नष्टं मधुवनं ते अद्य कुमारेण हनुमता। श्रुत्वा दधिमुखेनोक्तं सुग्रीवो हृष्टमानसः। दृष्ट्वा गतो न सन्देहः सीतां पवननन्दनः। नो चेन्मधुवनं द्रष्टुं समर्थः को भवेन्मम। तत्रापि वायुपुत्रेण कृतं कार्यं न संशयः। श्रुत्वा सुग्रीववचनं हृष्टो रामस्तमब्रवीत्। किमुच्यते त्वया राजन् वचः सीताकथान्वितम्। सुग्रीवस्त्वब्रवीद्वाक्यं देवदृष्टावनी सुता। हनुमत्प्रमुखाः सर्वे प्रविष्टा मधुकाननं। भक्षयन्ति स्म सकलं ताडयन्ति स्म रक्षिणः। अकृत्वा देवकार्यं ते द्रष्टुं मधुवनं मम। न समर्थास्ततो देवी दृष्टा सीतेति निश्चितं। रक्षिणो वो भयं मास्तु गत्वा ब्रूत ममाज्ञया। वानरानङ्गद मुखानानयध्वं ममान्तिकम्। श्रुत्वा सुग्रीववचनं गत्वा ते वायुवेगतः। हनुमत्प्रमुखानुचुर्गच्छतेश्वरशासनात्। द्रष्टुमिच्छति सुग्रीवः स रामो लक्ष्मणान्वितः। युष्मानतीव हृष्टास्ते त्वरयन्ति महाबलाः। तथेत्यम्बरमासाद्य ययुस्ते वानरोत्तमाः।
हनुमन्तं पुरस्कृत्य युवराजं तथाङ्गदं रामसुग्रीवयोरग्रे निपेतुर्भुवि सत्वरम्। तो अंगद जी बोले, हनुमान जी ने कार्य सिद्ध किया है, अतः हे वानर श्रेष्ठ गण, इनकी कृपा से तुम शीघ्र ही फल मूल खाओ और मधुपान करो। तो अंगद जी की आज्ञा पा वानर गण उस वन में घुसकर दधिमुख के भेजे हुए वन रक्षकों की उपेक्षा कर मधु पीने लगे। जब उन वानरों ने उन्हें मधुपान करते देखकर मारा तो वे उन्हें लात और घूंसों से कुचलकर मधु पीते रहे। तब सुग्रीव का मामा दधिमुख अन्य वन रक्षकों के साथ अतिक्रुद्ध हो जहाँ वानर राज सुग्रीव थे वहाँ गया। वहाँ पहुंचकर वह बोला, राजन, तुमने चिरकाल से जिस मधुबन की रक्षा की थी उसे आज युवराज अंगद और हनुमान ने उजाड़ डाला है। दधिमुख की बात सुनकर सुग्रीव प्रसन्न होकर कहने लगे, इसमें संदेह नहीं, पवन कुमार सीता जी को देख आए हैं, नहीं तो मेरे मधुबन की ओर देखने की भला किसे सामर्थ्य थी। और उनमें भी निस्संदेह यह कार्य किया हनुमान जी ने ही है। तो सुग्रीव के ये वचन सुनकर भगवान राम ने प्रसन्न हो उनसे पूछा, राजन, यह सीता संबंधी तुम क्या बात कह रहे हो? तो सुग्रीव ने कहा, भगवान, मालूम होता है कि भूमि सुता जानकी जी का पता लग गया है, क्योंकि हनुमान आदि समस्त वानर गण मधुवन में घुसकर उसके फल खा रहे हैं और उसके रक्षकों को मारते हैं। बिना आपका कार्य किए तो वे मेरे मधुबन की ओर देख भी नहीं सकते थे। अतः यह निश्चय होता है कि वे देवी जानकी से मिल आए हैं। रक्षकों, तुम डरो मत, उन्हें जाकर मेरी आज्ञा सुनाओ और उन अंगद आदि वानरों को मेरे पास ले आओ। तो सुग्रीव की आज्ञा सुनकर वे वायु वेग से चले और हनुमान आदि से कहा कि महाराज की आज्ञा है, आप लोग तुरंत वहां जाइए, क्योंकि राम और लक्ष्मण के सहित महाराज सुग्रीव आप लोगों से मिलना चाहते हैं। हे महावीर गण, आप लोगों से प्रसन्न होकर वे आपको बहुत शीघ्र बुला रहे हैं। तब वे वानर श्रेष्ठ बहुत अच्छा कह आकाश में चढ़कर चलने लगे और वे सब वानरगण हनुमान और युवराज अंगद को आगे कर चल दिए और तुरंत ही राम और सुग्रीव के सामने पृथ्वी पर उतर आए। हनुमान राघवं प्राह दृष्टा सीता निरामया साष्टांगं प्रणिपत्याग्रे रामं पश्चाद्धरीश्वरम्। कुशलं प्राह राजेन्द्र जानकी त्वां शुचान्विता अशोकवनिका मध्ये शिंशपामूलमाश्रिता राक्षसीभिः परिवृता निराहारा कृशा प्रभो। हा राम राम रामेति शोचन्ति मलिनाम्बरा। एकवेणी मया दृष्टा शनैराश्वासिता शुभा। वृक्ष शाखान्तरे स्थित्वा सूक्ष्मरूपेण ते कथाम्। जन्मारभ्य तवात्यर्थं दण्डकागमनं तथा दशाननेन हरणं जानक्या रहिते त्वयि। सुग्रीवेण यथा मैत्री कृत्वा वालेन बर्हणं मार्गणार्थं च वैदेह्याः सुग्रीवेण विसर्जिताः। महाबला महासत्त्वा हरयोजितकाशिनः। गताः सर्वत्र सर्वे वै तत्रैकोऽहमिहागतः। अहं सुग्रीव सचिवो दासोऽहं राघवस्य हि। दृष्टा यज्जानकी भाग्यात् प्रयासः फलितोऽद्य मे।
तो हनुमान जी ने पहले श्री रघुनाथ जी की ओर और फिर वानर राज सुग्रीव को साष्टांग प्रणाम कर श्री रामचंद्र जी से कहा, मैं सीता जी को सकुशल देख आया हूँ। हे राजेंद्र, शोकमग्ना जानकी जी ने आपको अपना कुशल समाचार सुनाने के लिए कहा है। वे अशोक वाटिका के बीच में शिंशपा वृक्ष के तले बैठी हैं और हे प्रभो, सदा राक्षसियों से घिरी रहती हैं। अन्न जल छोड़ देने के कारण वे अत्यंत दुर्बल हो गई हैं और निरंतर हा राम हा राम हा राम कहकर शोक करती रहती हैं। उनके वस्त्र मलिन हो गए हैं तथा बालों की मिलकर एक वेणी हो गई है। ऐसी अवस्था में मैंने सीता जी को देखा और धीरे धीरे उन्हें ढाढ़स बंधाया। वहाँ जाकर पहले मैंने सूक्ष्म रूप से वृक्ष के पत्तों में छिपे छिपे संक्षेप में आपकी सब कथा सुनाई, जिस प्रकार जन्म से लेकर आपका दंडकारण्य में आना हुआ, आपकी अनुपस्थिति में रावण ने सीता जी को हरा तथा जिस प्रकार सुग्रीव से मित्रता कर आपने वाली को मारा, वह सब सुनाकर फिर मैंने कहा कि सुग्रीव द्वारा सीता जी की खोज के लिए भेजे हुए बड़े बलवान, पराक्रमी और विजयशाली वानरगण सब दिशाओं में गए हैं और उनमें से एक मैं सुग्रीव का मंत्री और रघुनाथ जी का दास यहाँ आया हूँ। आज भाग्यवश मैंने जानकी जी को देख लिया, अतः मेरा प्रयास सफल हो गया।
इत्युदीरितमाकर्ण्य सीता विस्फारिते क्षणा केन वा कर्णपीयूषं श्रावितं मे शुभाक्षरम्। यदि सत्यं तदा यातु मद्दर्शनपथं तु सः। ततोऽहं वानराकारः सूक्ष्मरूपेण जानकीं प्रणम्य प्राञ्जलिर्भूत्वा दूरादेव स्थितः प्रभो। पृष्टोऽहं सीतया कस्त्वमित्यादि बहुविस्तरं मया सर्वं क्रमेणैव विज्ञापितम् अरिन्दमम्। पश्चान्मयार्पितं देव्यै भवदत्ताङ्गुलीयकं तेन मामतिविश्वस्ता वचनं चेदमब्रवीत्। यथा दृष्टास्मि हनुमन् पीड्यमाना दिवानिशं राक्षसीनां तर्जनैस्तत्सर्वं कथय राघवे। मयोक्तं देवि रामोऽपि त्वच्चिन्ता परिनिष्ठितः। परिशोचत्यहोरात्रं त्वद्वार्तां नाधिगम्य सः। इदानीमेव गत्वाहं स्थितिं रामाय ते ब्रुवे। रामः श्रवणमात्रेण सुग्रीवेण सलक्ष्मणः। वानरानीकपैः सार्धमागमिष्यति ते अन्तिकम्। रावणं सकुलं हत्वा नेष्यति त्वां स्वकं पुरम्। अभिज्ञां देहि मे देवी यथा मां विश्वसेद्विभुः। इत्युक्ता सा शिरोरत्नं चूडापाशे स्थितं प्रियं। दत्त्वा काकेन यद्वृत्तं चित्रकूटगिरौ पुरा। तदप्याहाश्रुपूर्णाक्षी कुशलं ब्रूहि राघवं। लक्ष्मणं ब्रूहि मे किञ्चित् दुरुक्तं भाषितं पुरा। तत्क्षमस्वाज्ञभावेन भाषितं कुलनन्दन। तारयेन्मां यथा रामस्तथा कुरु कृपान्वितः।
तो हनुमान जी वृत्तांत सुनाते हुए आगे कहते हैं कि मेरा यह कथन सुनकर सीता जी के नेत्र खिल गए और वे कहने लगी कि मुझे ये कर्णामृत रूप शुभ संवाद किसने सुनाया है? यदि यह सब सत्य है और मुझे भ्रम नहीं हुआ है तो इस संवाद को सुनाने वाला मेरे सामने आए। तो हे प्रभु, तब मैं सूक्ष्म रूप से बंदर के आकार में उनके सामने उपस्थित हुआ और दूर ही से प्रणाम कर हाथ जोड़कर खड़ा हो गया।
तब जानकी जी ने मुझसे पूछा, तुम कौन हो? और बहुत से प्रश्न पूछे। और फिर हे शत्रु दमन, मैंने उन्हें क्रमशः सब बातें बतला दी। इसके पश्चात मैंने उन्हें आपकी दी हुई अंगूठी निवेदन की। इससे उन्हें मुझ पर पूर्ण विश्वास हो गया और वे मुझसे इस प्रकार कहने लगी, हनुमान, जिस प्रकार इन राक्षसियों के त्रास से तुमने मुझे अहर्निश दुख उठाते देखा है, वह सब ज्यों का त्यों रघुनाथ जी को सुना देना। मैंने कहा, देवी, रघुनाथ जी भी तुम्हारी ही चिंता से ग्रस्त रहते हैं और तुम्हारा समाचार न मिलने से रात दिन तुम्हारी ही चिंता करते रहते हैं। मैं अभी जाकर उन्हें तुम्हारी स्थिति सुनाऊँगा और रघुनाथ जी उसे सुनते ही सुग्रीव, लक्ष्मण और अन्यान्य वानर सेनापतियों के साथ तुम्हारे पास आएँगे तथा रावण को कुटुंब सहित मार कर तुम्हें अपनी राजधानी अयोध्या को ले जाएँगे। हे देवी, तुम मुझे कोई ऐसा चिन्ह दो जिससे भगवान मेरा विश्वास करें। तो मेरे इस प्रकार कहने पर उन्होंने अपने केश पाश में स्थित अपनी प्रिय चूड़ामणि मुझे दी और पहले चित्रकूट पर्वत पर काक के साथ जो कुछ हुआ था वह सब भी सुनाया तथा नेत्रों में जल भरकर कहा, श्री रघुनाथ जी से मेरी कुशल कहना और लक्ष्मण जी से कहना कि हे कुलनंदन, मैंने पहले तुमसे जो कुछ कठोर वचन कहे थे उन अज्ञानवश कहे हुए वाक्यों के लिए मुझे क्षमा करें। इसके सिवा जिस प्रकार रघुनाथ जी कृपा करके मेरा उद्धार करें, बस वही चेष्टा करना। इत्युक्त्वा रुदति सीता दुःखेन महता वृता, मयाप्याश्वासिता राम वदता सर्वमेव ते। ततः प्रस्थापितो राम त्वत्समीपमिहागतः, तदा गमनवेलायामशोकवनिकां प्रियाम्। उत्पाटय राक्षसांस्तत्र बहून् हत्वा क्षणादहं। रावणस्य सुतं हत्वा रावणेनाभिभाष्य च। लङ्कामशेषतो दग्ध्वा पुनरप्यागमम्। लङ्कामशेषतो दग्ध्वा पुनरप्यागमं क्षणात्। श्रुत्वा हनुमतो वाक्यं रामोऽत्यन्तप्रहृष्टधीः। हनुमंस्ते कृतं कार्यं देवैरपि सुदुष्करम्। उपकारं न पश्यामि तव प्रत्युपकारिणः। इदानीं ते प्रयच्छामि सर्वस्वं मम मारुते। इत्यालिङ्ग्य समाकृष्य गाढं वानरपुङ्गवम्।
सार्द्रनेत्रो रघुश्रेष्ठः परां प्रीतिमवापसः। हनुमन्तम् उवाचेदं राघवो भक्तवत्सलः। परिरम्भो हि मे लोके दुर्लभः परमात्मनः। अतस्त्वं मम भक्तोऽसि प्रियोऽसि हरिपुङ्गव। यत्पादपद्मयुगलं तुलसीदलाद्यैः सम्पूज्य विष्णो पदवीमतुलां प्रयान्ति। तेनैव किं पुनरसौ परिरब्धमूर्ति। रामेण वायुतनयः कृतपुण्यपुञ्जः।
तो हनुमान जी हनुमान जी आगे कहते हैं कि ऐसा कहकर सीता जी महान दुख में भरकर रोने लगी। मैंने भी उन्हें आपका सब वृत्तांत सुनाकर ढाढ़स बंधाया और फिर उनसे विदा होकर आपके पास चला आया। आती बार मैंने रावण की प्रिय अशोक वाटिका उजाड़ दी और एक क्षण में ही बहुत से राक्षस मार डाले। रावण के पुत्र को भी मारा और रावण से वार्तालाप कर लंका को सब ओर से जलाकर फिर क्षण भर में ही मैं यहाँ चला आया। तो हनुमान जी के ये वचन सुन श्री रामचंद्र जी अति प्रसन्न होकर कहने लगे, हनुमान, तुमने जो कार्य किया है वह तो देवताओं से भी होना कठिन है। मैं इसके बदले में तुम्हारा क्या उपकार करूँ, मैं तो वो भी जानता नहीं। लो, मैं अभी तुम्हें अपना सर्वस्व सौंपता हूँ। ऐसा कह उन्होंने वानर श्रेष्ठ हनुमान जी को खींचकर गाढ़ आलिंगन किया। उनके नेत्रों में जल भर आया और हृदय में परम प्रेम उमड़ने लगा। तब भक्तवत्सल रघुनाथ जी ने हनुमान जी से कहा, संसार में मुझ परमात्मा का आलिंगन मिलना अत्यंत दुर्लभ है वानर श्रेष्ठ, तुम्हें यह सौभाग्य प्राप्त हुआ है, अतः तुम मेरे परम भक्त और प्रिय हो। हे पार्वती, जिनके चरणारविंद युगल का तुलसी दल आदि से पूजन कर भक्तजन अतुलनीय विष्णु पद प्राप्त करते हैं, उन्हीं राम ने जिनके शरीर का आलिंगन किया, उन पवित्र कर्म करने वाले पवन पुत्र के विषय में भला क्या कहा जाए। ये भी माना जाता है हनुमान जी शिव भगवान के अंशावतार हैं। तो एक तरह से श्री राम ने अपने आराध्य शिव के ही एक अंश को अपने हृदय से लगाया। तो इसके साथ ही यहाँ पर हम समाप्त करते हैं सुंदरकांड से पंचम सर्ग, और साथ ही साथ सुंदरकांड भी यहाँ पर समाप्त होता है। कल लौटूंगी युद्धकांड से प्रथम सर्ग लेकर। इति श्रीमद् अध्यात्म रामायणे उमा महेश्वर संवादे सुंदरकांडे पंचमः सर्ग। जय श्री सीताराम, जय हनुमान, जय भारत।